तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जब आपका YouTube से Payment का ईमेल आ जाता है 21 तारीख को, 22 को या 23 तारीख को, तो उस मेल आने के कितने दिन बाद आपके bank खाते में पैसे आते हैं। दोस्तों, ये सभी बैंकों का अलग-अलग होता है, किसी bank में जल्दी आते हैं, किसी bank में लेट आते हैं। तो पूरा का पूरा मैं आपको डिटेल बताऊंगा कि किस bank में कितने दिन बाद आते हैं मेल आने के। तो दोस्तों, वीडियो में एंड तक बने रहना। Channel पे अगर नए हैं तो Channel को प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। कोई भी आपका क्वेश्चन हो इंस्टाग्राम आईडी पर आप पूछ सकते हैं। इंस्टाग्राम आईडी है Tyagi g tech channel. Video पसंद आती हो तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो दोस्तों, अब बात करते हैं मेन टॉपिक की। तो दोस्तों, जैसे ही हमारा 21 तारीख को, 22 को या 23 को मेल आता है तो सबसे पहले जो हमारा Payment आता है वो आता है मुंबई हेड ऑफिस। उसके बाद वो आपका Payment आता है आपके स्विफ्ट कोड वाले bank में, यानी जिस ब्रांच का आपने स्विफ्ट कोड दिया हुआ है उस ब्रांच में आएगा। और उसके बाद आपकी जो लोकल की ब्रांच है जिसमें आपका खाता है उसमें आपका Payment आएगा। अब दोस्तों, अगर मैं बात करूं स्टेट bank ऑफ इंडिया की, तो स्टेट bank ऑफ इंडिया में ये मान के चलिए आप 28-29 तारीख तक आपका Payment आ जाता है, अगर ज़्यादा छुट्टियां ना हो। और अगर उस टाइम में ज़्यादा छुट्टियां हों तो आपका एक दो दिन लेट आता है। उसके बाद मैं अगर बात करूं इंडियन bank की, तो इंडियन bank में सबसे ज़्यादा लेट आता है। जी हाँ दोस्तों, इंडियन bank में कई बार दो-दो महीने लेट भी आता है। यानी अगर 21 मार्च को आपका Payment का मेल आया और आपने Payment मंगवाया है इंडियन bank में, तो आप मान के चलिए कि आपको 2 महीने भी लग सकते हैं। अगर मैं बात करूं पंजाब नेशनल bank की, तो इसमें भी आपका 30-31 तारीख तक Payment आ जाएगा। अगर मैं बात करूं अदरवाइज दूसरे बैंकों की, जैसे सेंट्रल bank ऑफ इंडिया है, तो इनमें भी आपका 30-31 तारीख तक आ जाते हैं। अब बात करते हैं कि सबसे फास्ट किस bank में आता है। तो दोस्तों, आपका सबसे फास्ट जो Payment आता है वो आता है एचडीएफसी bank में और आपका एक्सिस bank में और आईसीआईसीआई bank में, यानी जो प्राइवेट bank हैं उनमें आपका 21 तारीख को अगर मेल आ जाता है तो 26 तारीख तक या 25 तारीख तक आपके अकाउंट में वो पैसा आ जाता है। अब दोस्तों बात करते हैं कि अगर 30-31 तारीख तक भी आपके अकाउंट में पैसा नहीं आता तो आपको क्या करना है। तो दोस्तों, आपको जाना है अपनी स्विफ्ट कोड वाली ब्रांच में, जिसका आपने स्विफ्ट कोड दे रखा है, उनको जाके सारी चीज़ें बतानी है कि मेरा इतने डॉलर का Payment आया है, ये मेरा खाता नंबर है, पासबुक लेके जाना, और मेरा Payment जो है वो सिटी bank सिंगापुर से आया है। क्योंकि दोस्तों जो YouTube का Payment होता है वो सिटी bank सिंगापुर से ही आता है। तो जब आप उनको ये सारी चीज़ें बता देंगे तो अगर उनके ब्रांच में Payment रुका हुआ है तो वो आपसे एक फॉर्म भरवा लेंगे। वो डिक्लेरेशन फॉर्म होता है, उस पर आपके साइन ले लेंगे और लिखवा लेंगे कि कितने पैसे आपके आए हैं, और वो तुरंत आपका Payment आपके खाते में भेज देंगे। लेकिन अगर वो कहते हैं कि सर हमें इसके बारे में कुछ पता नहीं है या हमारे यहाँ ऐसा कोई Payment नहीं आया, तो दोस्तों आपका Payment रुका हुआ है फिर मुंबई ब्रांच में।
और मुंबई ब्रांच में ये कुछ पता नहीं है कि कितने दिन तक आपका Payment रुका रहे, क्योंकि वहाँ संपर्क करने का कोई भी जरिया नहीं है। तो स्टेट Bank में आपका दो चार दिन भी लेट हो सकता है। सबसे ज़्यादा लेट की दिक्कत रहती है इंडियन Bank में, इसमें दो दो महीने भी आपका Payment रुका रहता है। एक चीज़ पक्की है कि इस चीज़ से आप बिल्कुल निश्चिंत रहे कि मेरा Payment पता नहीं आएगा या नहीं आएगा। दो चीज़ें होती हैं, या तो आपका Payment आपके खाते में आ जाएगा या अगर आपका Bank रिजेक्ट कर देता है तो आपका वापस से वो Adsense अकाउंट में जुड़ जाएगा। इस चीज़ से आप निश्चिंत रहे कि Payment आएगा या नहीं आएगा। Payment या तो Bank में आएगा या वापस Adsense अकाउंट में जुड़ जाएगा। कहीं पे भी आपका Payment जो है वो खोया नहीं जाएगा कि भाई मेरे पैसे पता नहीं कहाँ गए, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो लाइक कर देना, शेयर कर Channel पे अगर आप नए हैं तो प्लीज़ Channel को सब्सक्राइब कर देना। मिलता हूं मैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, thanks for Watching.